हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने infinix note 30 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की ना call ended की problem को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में call ended की problem आती है ना, तो सबसे पहले आपको करना क्या है इसके सॉल्यूशन के लिए आपके मोबाइल फ़ोन का ये जो नीचे की साइड कॉलिंग का ऐप होता है ना, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इस कॉलिंग के ऐप का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए, आप इस कॉलिंग के ऐप को उंगली से दबा के रखेंगे ना, आपका एक छोटा सा पेज ओपन होगा इस तरीके का। इस पेज में आपको ये ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलेगा या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे टैप करना है, ठीक है। आपका ये पेज ओपन होगा, इसमें आपको ना नीचे स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले से ना क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। तो आपका एक पेज आएगा ये वाला डिलीट ऐप डेटा का, इसमें आपको ओके का बटन टैप करना है। तो आपका ये जो डेटा और ये जो कैच है, इन दोनों के सामने वाला डेटा आपका ये जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपना मोबाइल फोन का एक कॉलिंग का ऐप रीसेट करना है, जिससे आपके फ़ोन की जो call ended की problem है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको है ना अगला प्रोसेस करना है क्या है। देखिए दोस्तों, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन के ना नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन की ना नेटवर्क सेटिंग जो है ठीक तरीके से प्रॉपर्ली काम नहीं करती है, ठीक है ना। तो इससे हमारे फ़ोन में ना call ended की problem आती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे ना, इसमें आपको सबसे नीचे की साइड आपको ये सिस्टम का ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको ये रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे ये रीसेट सेटिंग का ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको दोबारा से रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे थोड़ी देर में नीचे लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से आपको ना मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की call ended की problem जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ना अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको है ना अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ये पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई problem आ जाती है तो वो problem जो है सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है ना, तो हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट ना होने की वजह से भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती है। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आप अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है, इसके लिए आपको सबसे पहले ना मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे, इसमें आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड इस सिस्टम पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये ऑनलाइन अपडेट पे आपको टैप करना है। तो आपको जो है ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की call ended की problem भी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आप फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको ना सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की call ended की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले आपको है ना दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए, ठीक है। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने आपको जितना ही प्रोसेस बताया ना सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की call ended की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।